नेक्स्ट हमारी थ्योरम है the class M of measurable sets is an sigma algebra. ठीक है, देखिए हमने मेजरेबल सेट की डेफिनेशन की थी। अब मैंने एक एम सेट बना लिया। इस एम सेट में क्या है, ई, वो वाले E set such that E is measurable. जो भी सेट मेजरेबल है उनकी कलेक्शन के सेट को एम बोला है और उस एम को क्या प्रूव करना है, Sigma algebra. ठीक है, Sigma algebra प्रूव करने के लिए हम दो चीज़ें प्रूव करेंगे। एक तो पहले algebra plus countable union, countable union of measurable set is measurable. Algebra में हम क्या प्रूव करेंगे, हम यहाँ से कोई भी दो सेट उठाएँगे ए और बी, हम दिखाएँगे उनकी यूनियन भी इसी एम में बिलोंग करती है। और अगर मैं कोई ए सेट एम से उठाऊं तो ए कॉम्प्लीमेंट भी एम में बिलोंग कर रहा है। ठीक है, हम एम को Sigma algebra प्रूव कर रहे हैं। First we will show that M is an algebra. M एक को algebra दिखाएँगे। Let E belongs to M, E M में बिलोंग कर रहा है, लेकिन एम में तो हम क्या ले रहे हैं, वो सेट ले रहे हैं जो मेजरेबल है। इसका मतलब ई भी कैसा होगा, मेजरेबल होगा। ठीक है, हमें पता है कोई भी सेट मेजरेबल हो तो उसका कॉम्प्लीमेंट भी मेजरेबल होता है। इसका मतलब ई कॉम्प्लीमेंट भी मेजरेबल होगा। अगर ई कॉम्प्लीमेंट मेजरेबल है तो किस में जाएगा, एम में, क्योंकि एम है collection of all measurable set. ठीक है, let A B belongs to M. अगर ए और बी एम में जा रहे हैं तो ए और बी कैसे होंगे, मेजरेबल होंगे। लेकिन हमें पता है union of finite number of measurable set is measurable. Finite numbers of measurable set measurable होता है तो ए यूनियन बी भी मेजरेबल होगा। और अगर ए यूनियन बी मेजरेबल होगा तो वो एम में बिलोंग करेगा, क्योंकि एम क्या है, क्लास ऑफ मेजरेबल सेट्स। तो एम एक algebra हो गया। अब हमें प्रूव करना है एम को sigma algebra. Now we have to show that M is closed under of countable union. Let E I be countable collection of in N. अब मुझे काउंटेबल, अ, यूनियन को एम में दिखाना है, तो मैंने ई आईज ले लिए बहुत सारे काउंटेबल कलेक्शन इन एम। ठीक है, इनकी यूनियन को ई हमने बोला डेट इज इन एम. ठीक है, ये हमें प्रूव करना है। Without loss of generality we assume that E I's are disjoint. कह रहा हम मान के चलेंगे जो ई आईज हमने ये कलेक्शन लिया है ना ये डिसजॉइंट है, क्योंकि मान लीजिए अगर ये डिसजॉइंट नहीं भी होगी तो अभी पीछे वाली थ्योरम मुझे क्या कहती है, ए एन सीक्वेंस है स्क्रिप्ट ए algebra से, algebra हमारा यहाँ पर ए की जगह एम है। ठीक है, तो मैं एक सीक्वेंस ढूंढ सकती हूँ डिसजॉइंट, अ, मेंबर्स की such that union of A N is equal to union of B N equal होगा। तो ऐसे ही अगर ई आईज डिसजॉइंट नहीं होंगे तो मैं एक सीक्वेंस कर By above lemma we can find, यहाँ पर स्टेटमेंट लिखेंगे आप, we can find a countable collection of disjoint measurable set B I's such that union of E I's is equal to union of B I's. ठीक है, अगर इनकी यूनियन बराबर होगी और इनके यूनियन को तो मैंने क्या बोला है ई, यानी यूनियन ऑफ बी आईज भी क्या होगा, ई होगा। ठीक है, वी डिफाइन एफ एन, अब हम एफ एन डिफाइन कर रहे हैं union of B I's. B I's क्या है, डिसजॉइंट। अगर आप ई आईज को डिसजॉइंट मान रहे, मान रहे हो तो ठीक है, तो यहाँ पर ई आई चलता रहेगा हमारा। ठीक है, लेकिन अगर ई आई डिसजॉइंट नहीं होंगे तो मैं एक डिसजॉइंट मेजरेबल सेट्स की कलेक्शन ढूंढ सकती हूँ such that union E I's is equal to union B I's. F N क्या माना है, union, uh, I running from one to N B I, यानी एफ वन क्या होगा बी वन, एफ टू क्या होगा B one union B two, F three क्या होगा B one union B two union B three. जहाँ जितना ये एन जा रहा है वहाँ तक हम जाएंगे, यूनियन वहाँ तक लेंगे वन से शुरू करते हुए। Then each F N being finite union of measurable set is measurable. Her B I किस क्या था, मेजरेबल सेट था, उनकी यूनियन भी क्या होगी, मेजरेबल, और उनकी यूनियन से ही एफ एन बन रहा है। ठीक है ना, तो एफ एन भी क्या होगा, measurable. By definition for each set, अगर एफ एन मेजरेबल है, मेजरेबिलिटी की डेफिनेशन क्या कहती है कि for each set A of reals we have M star A is equal to M star A intersection F N plus M star A intersection F N complement होगा। ठीक है, एफ एन किसका सबसेट है, ई का, क्योंकि ई तो क्या है, यूनियन, ई तो काउंटेबल यूनियन है बी आईज की, और ये फाइनाइट यूनियन है, फाइनाइट यूनियन तो हमेशा काउंटेबल में कंटेंट होगी। एफ एन कॉम्प्लीमेंट उल्टा हो जाएगा, कंटेन्स ई कॉम्प्लीमेंट, दोनों की ए के साथ इंटरसेक्शन कर दी। A intersection F N complement contains A intersection E complement. Monotonic की प्रॉपर्टी क्या कहते हैं, outer measure of M star A intersection E complement, इसको इधर लिख दिया, लेस देन इक्वल टू होगा outer measure of A intersection F N complement, adding both side M star A intersection F N, A intersection F N इधर भी ऐड कर दिया, ए इंटरसेक्शन एफ एन इधर भी ऐड कर दिया। ठीक है, लेकिन ये चीज़ मुझे क्या बताती है कि ये तो इक्वल है, इक्वल है तो ग्रेटर देन भी है। ठीक है, तो ग्रेटर देन इनक्वालिटी का हमने यूज़ कर दिया, यानी outer measure of A intersection F N plus outer measure of A intersection E complement is less than equal to outer measure of A. ठीक है, इस बात को सिर्फ ऐसे लिखा हुआ है और एफ एन की जगह फाइनाइट यूनियन ली हुई है। ठीक है, यानी outer measure of A is greater than equal to, ये हमें पता है काउंटेबली, ये हमारी डिसजॉइंट है तो काउंटेबली एडिटिव आएगा। ठीक है, बी आई डिसजॉइंट है तो ये equality summation I running from one to N M star A intersection B I's में चेंज हो जाएगी। Since left hand side is independent of N, यह मैं एन कुछ भी ले लूँ सबके लिए एम स्टार ए बड़ा है। ठीक है, तो इन्फिनिटी के लिए भी एम स्टार ए बड़ा होगा, हमने एन को इन्फिनिटी से रिप्लेस कर दिया क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप एन को थ्री ले रहे हैं, फाइव ले रहे हैं, टेन ले रहे हैं, टेन थाउजेंड ले रहे हैं, वन लाख ले रहे हैं, सबके लिए M star greater than equal to this है।
ठीक है। आल्सो अब बात की M star A intersection E, E क्या है, यूनियन ऑफ बी आईज है। यूनियन ऑफ बी, यूनियन को बाहर लाएँगे तो ये ए इंटरसेक्शन बी आई बन जाएगा, क्योंकि ए पर तो आई का इफेक्ट ही नहीं पड़ रहा, ए बाहर आ जाएगा और ये ए इंटरसेक्शन बी आई बन जाएगा। ठीक है, अ, ये ए इंटरसेक्शन बी आई ये काउंटेबली हमारे सब एडिटिव होंगे। Summation M star A intersection B I यानी M star A intersection B I greater than है ए इंटरसेक्शन ई से, तो ए इंटरसेक्शन बी आई इसको रिप्लेस कर दिया ए इंटरसेक्शन ई से। ठीक है, तो then M star A is greater than equal to M star A intersection E plus M star A intersection E complement. ठीक है, और ई के लिए अगर हम ऐसा प्रूव कर पा रहे हैं जहाँ पर ए इज़ एनी सेट, तो ई क्या होगा, मेजरेबल। ई क्या थी, काउंटेबल यूनियन थी मेजरेबल सेट्स की, hence M is a sigma algebra. Next theorem है countable intersection of measurable set is measurable. De Morgan law आपको इसके लिए आना चाहिए कि जब किसी भी सेट की हम कॉम्प्लीमेंट लेते हैं तो इंटरसेक्शन यूनियन में कन्वर्ट होता है, यूनियन इंटरसेक्शन में, और ई आई कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा। ठीक है, हर ईच ई आई मुझे मेजरेबल दे रखा है, हर ईच ई आई मेजरेबल है तो उनका कॉम्प्लीमेंट भी मेजरेबल होंगे, उनकी काउंटेबल यूनियन भी मेजरेबल होगी। काउंटेबल यूनियन को मैं इस चीज़ को मैं यही लिख सकती हूँ, यानी ये मेजरेबल है, ये कोई भी सेट है पूरा, मान लो ये अंदर वाले को मैं बी बोल रही हूँ, बी कॉम्प्लीमेंट मेजरेबल है तो बी कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट भी तो मेजरेबल होगा, और बी कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट तो क्या बनेगा, फिर ये इसको यूनियन बंदे कर देगा और ई आई कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट ई आई हो जाएगा, is again measurable. Hence countable intersection of में, अ, ये इसको पहले ये इसको वर्क करेगा, देखो ये डबल कॉम्प्लीमेंट कैसे वर्क कर रहा है, इसने इसको यूनियन किया और ई आई कॉम्प्लीमेंट बना, इसने इसको दोबारा इंटरसेक्शन किया और ई आई कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट, तो इंटरसेक्शन ई आई बन जाएगा ये। Hence countable intersection of measurable set is measurable.